Hello students, welcome to JE CLASSES Meerut परिवार। मेरा नाम है मोनिका पाल और आज Electrical Engineering के स्टूडेंट्स के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट सेशन हम लेकर आए हैं। आज हम फाइनल इलेक्ट्रिकल यानी कि 6th सेमेस्टर इलेक्ट्रिकल के Subjects के बारे में बात करने वाले हैं। देखिए, जो डिप्लोमा की आपकी जर्नी रही वो हर एक सेमेस्टर में बहुत ही इंपॉर्टेंट रहती है हालांकि, लेकिन फाइनल ईयर और फाइनल ईयर का जो फाइनल सेमेस्टर होता है वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, क्योंकि फाइनल ईयर के फाइनल सेमेस्टर में Subject का जो वेटेज है वो अचानक से बहुत ज़्यादा चेंज हो जाता है। तो इसलिए सेमेस्टर को शुरू करने से पहले आपको ठीक तरीके से जानकारी होनी चाहिए कि आपको अपने सेमेस्टर में कौन-कौन से Subject पढ़ने हैं। साथ ही साथ मोर इंपॉर्टेंटली यहाँ Subject के बारे में आपको ये भी पता हो कि आपके किस Subject में थ्योरी और प्रैक्टिकल होते हैं। कुछ Subject ऐसे हैं जिनकी केवल थ्योरी आती है, कुछ Subject ऐसे हैं जिनका केवल प्रैक्टिकल होता है, और हालांकि कुछ Subject हमारे ऐसे भी हैं जिनमें थ्योरी और प्रैक्टिकल दोनों ही आता है। तो आपको पता होने चाहिए कि कौन-कौन से Subject हमारे थ्योरी पार्ट में आपको पढ़ने हैं, कौन-कौन से Subject आपको प्रैक्टिकल पार्ट में पढ़ने हैं, और कौन से Subject ऐसे भी हैं जिनका थ्योरी प्रैक्टिकल दोनों ही आपको पता होना चाहिए, और इनका थ्योरी और प्रैक्टिकल का वेटेज कितना है। यहाँ जब हम सेमेस्टर की बात करते हैं तो आपको पता होना चाहिए कि आपके एग्जामिनेशन में आपका कोई पर्टिकुलर Subject कितना वेटेज रखता है। और आज का जो ये सेशन है बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाला है बच्चों, क्योंकि आप में से 90% स्टूडेंट्स को ये नहीं पता होता कि Electrical Engineering फाइनल सेमेस्टर में आपका जो वेटेज होता है वो किस तरीके से फ्लिप मारता है थ्योरी और प्रैक्टिकल में। तो चलिए बात कर लेते हैं कि आपको कौन-कौन से Subject पढ़ने हैं। तो सबसे पहले मैं आपको वो Subject बताने वाली हूँ जो कि थ्योरी में आते हैं, क्योंकि मोस्टली आप सभी उन Subject के बारे में ज्यादा ध्यान देते हैं जिनका एक्सटर्नल एग्जाम आपको देना होता है, यानी थ्योरी एग्जाम आप देते हैं। तो देख लेते हैं कौन-कौन से Subject हमारे ऐसे हैं। तो अगर Electrical Engineering के Subject की बात करें तो यहाँ आपको कोर Subject ही पढ़ने हैं, यानी इंपॉर्टेंट Subject पढ़ने हैं जो कि आपके ब्रांच से संबंधित है। तो पहला ही जो हमारा Subject है वो है IMRE, या जिसको IMREE के नाम से भी जाना जाता है। इसका पूरा नाम है installation maintenance and repair of electrical equipments. आपने अभी तक मशीन पढ़ी, मशीन फर्स्ट पढ़ा, मशीन सेकंड पढ़ा, इसके अलावा आपने मेजरिंग इंस्ट्रूमेंट भी पढ़े, बहुत सारी मशीनों, इंस्ट्रूमेंट और इक्विपमेंट के बारे में आपने पढ़ा, उनकी वर्किंग को समझा, उनकी कंस्ट्रक्शन को समझा, आपने सारी चीज उसमें समझ, समझ ली। लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि जब इन मशीनों में या जिन इन इक्विपमेंट में या इन इंस्ट्रूमेंट में कई बार ब्रेकडाउन की सिचुएशन आ जाती है, यानी चलते चलते खराब हो जाते हैं, या इनकी लाइफ को, इनकी ड्यूरेबिलिटी को बढ़ाने के लिए हमें समय समय पर इनकी मेंटेनेंस करते रहना बहुत जरूरी होता है। जैसे कि जब आप टू व्हीलर चलाते होंगे, मोस्टली स्टूडेंट आजकल जो कॉलेज गोइंग स्टूडेंट है सबके पास टू व्हीलर होता है, तो आप सभी ने देखा होगा आप अपने टू व्हीलर्स को मेंटेन करने के लिए क्या करते हैं, उसकी मेंटेनेंस कराते हैं, सर्विसिंग कराते हैं टाइम टाइम पे, और अगर उसका कोई पार्ट चलते चलते खराब हो जाता है तो आप उसको रिपेयर कराते हैं या उसको रिप्लेस कराते हैं। सिमिलरली Electrical Engineering के फील्ड में बहुत इंपॉर्टेंट भाग होता है हमारा रिपेयर एंड मेंटेनेंस।
मशीनों का, इक्विपमेंट का और इंस्ट्रूमेंट का रिपेयरिंग करना और इनका मेंटेनेंस पूरा आप इस Subject से पढ़ेंगे। और इस Subject की इंपॉर्टेंस की अगर मैं बात करूँ ना बच्चे, तो ये Subject आपका बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। मोस्टली इसमें थ्योरेटिकल पोर्शन आपको मिलेगा, आपको बहुत सारी थ्योरी इसमें पढ़नी होगी और साथ ही साथ इसके प्रैक्टिकल भी आपको परफॉर्म करने होंगे। तो अगर इसके थ्योरी वेटेज की मैं बात करूं यहाँ पर आईएमआरई की, तो आईएमआरई का जो हमारा थ्योरी का वेटेज है वो है 50 नंबर का, यानी 50 मार्क्स की क्या आती है इसकी थ्योरी आती है। तो आपको पता है मोस्ट ऑफ हमारे जितने भी थ्योरी एग्जाम होते हैं बीटीयूपी में वो 50 नंबर के होते हैं। लेकिन बच्चों मजे की बात क्या है, आईएमआरई का जो प्रैक्टिकल होना है, प्रैक्टिकल पोर्शन वो कितने नंबर का है, 70 नंबर का है, पूरे 70 मार्क्स का। और यहाँ पर 70 नंबर आपको प्रैक्टिकल में बहुत अच्छे से मिल सकते हैं अगर आपने प्रैक्टिकल की फाइल मेंटेन करी है, प्लस आपको जितने भी प्रैक्टिकल हैं वो परफॉर्म करने आते हो। तो जो भी ऑब्जेक्ट आपके सिलेबस के अकॉर्डिंग दिए गए हैं उनको सीरियसली लें। आईएमआरई Subject को टेकन फॉर ग्रांटेड नहीं लेना, क्योंकि थ्योरी से ज्यादा वेटेज इसका क्या है हमारे प्रैक्टिकल में आता है, तो प्रैक्टिकल अच्छे से परफॉर्म करने आपको आने चाहिए। दूसरा Subject देख लेते हैं जो कि हमारा है EDDE सेकंड। आपने इसका फर्स्ट पार्ट ऑलरेडी पढ़ रखा है सेकंड ईयर में। तो EDD सेकंड जो है ये हमारा electrical design drawing and estimating second है। ये EDD फर्स्ट का ही सीक्वल पार्ट है। इसमें आगे आप बहुत सारी चीजें पढ़ेंगे कि किस तरीके से आप पावर वायरिंग, डोमेस्टिक वायरिंग ये सब करते हैं। बहुत सारी चीजें Electrical Engineering से संबंधित आप इसमें पढ़ेंगे। यहाँ अगर हम इसकी बात करें इसका वेटेज कितना है तो आपको पता ही है। थ्योरी पोर्शन की अगर बात करें तो थ्योरी इसकी आती है 50 नंबर की, तो 50 मार्क्स का इसका पेपर होगा, ठीक है। अगर प्रैक्टिकल की बात करूं यहाँ पर मैं, तो प्रैक्टिकल इसका होगा 40 नंबर। तो आप देख रहे हैं EDD सेकंड जो है ये भी एक बहुत ही इंपॉर्टेंट Subject है बच्चों, क्योंकि इसमें भी आप देख रहे हैं 40 नंबर की क्या है आपकी थ्योरी आ जाती है, सॉरी 40 नंबर का आपका प्रैक्टिकल आ जाता है। तो EDD सेकंड के भी आपको प्रैक्टिकल के मार्क्स अच्छे से सिक्योर करने हैं, यहाँ पर भी आपको ध्यान रखना है कि आप किस तरीके से इसको परफॉर्म करते हैं। उसके बाद।
तो चलिए हम बात कर रहे थे ईडीडी सेकंड यानी electrical design drawing and estimating second. ये Subject भी बहुत ही इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसमें 50 नंबर की थ्योरी और 40 नंबर का प्रैक्टिकल आता है। उसके बाद तीसरा हमारा Subject है यूडबलई। यूडबलई का पूरा नाम है utilization of, of electrical, utilization of electrical energy. ये Subject की वेटेज की अगर मैं बात करूं तो ये Subject केवल थ्योरी में आता है, ठीक है। इसका केवल थ्योरी पार्ट आपको पढ़ना है जो कि 50 नंबर का है, प्रैक्टिकल इसका नहीं होता। लेकिन इस Subject की अगर मैं इंपॉर्टेंस की बात करूं बहुत ज्यादा जरूरी है। यहाँ पर आप बहुत इंपॉर्टेंट यूटिलाइजेशन पढ़ेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी के। हालांकि आप देखेंगे इलेक्ट्रिकल एनर्जी का यूज कई जगह किया जाता है, कूलिंग के लिए, हीटिंग के लिए, इल्यूमिनेशन के लिए। आपके घर के आसपास बहुत सारे आपके घरों में यूज होने वाले ऐसे इक्विपमेंट हैं जिनका आप अलग-अलग पर्पस के लिए यूज करते हैं। जैसे फ्रिज, एयर कंडीशनिंग आप ये कूलिंग के लिए यूज करते हैं। सर्दी में हीटर, जो रूम हीटर का आप यूज करते हैं वो हीटिंग के लिए यूज करते हैं। बल्ब, सीएफएल, एलईडी जो क्या हम इल्यूमिनेशन के लिए यूज करते हैं। तो यहाँ पर Electrical Engineering के क्या-क्या यूटिलाइजेशन हो सकते हैं वो सारे आपको पढ़ने हैं। साथ ही साथ ये Subject जो है आगे आने वाले टाइम में कॉम्पिटिटिव अप्रोच के लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ इसकी थ्योरी आपको बहुत डेप्थ में इस Subject में अच्छे से डूब जाना है, बिल्कुल बढ़िया से। 50 में से 50 तो आपको लाने ही है, लेकिन कॉन्सेप्ट भी बेहतरीन तरीके से समझने हैं ताकि जब आप कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशन के लिए जाओ तो आप बहुत अच्छे से बड़े प्यार से अपने एग्जामिनेशन को क्रैक कर दो। अब ये तीन Subject तो हमारे हैं ही जो कि मेन Subject है। उसके अलावा हमारा एक और Subject आता है जो कि हमारा application of, application of computer software, application of computer software in electrical engineering. ये मैं शॉर्ट में लिख देती हूँ, ठीक है, Electrical Engineering. कंप्यूटर सॉफ्टवेयर का यूज किस तरीके से Electrical Engineering में किया जाता है, ये चौथा Subject भी आपको पढ़ना है। इस Subject की अगर बच्चे मैं बात करूं तो आपको इसका थ्योरी पोर्शन नहीं पढ़ना, ये केवल प्रैक्टिकल में आएगा और प्रैक्टिकल में इस Subject के 30 नंबर का वेटेज होता है, यानी यहाँ 30 नंबर की लैब आपको किससे मिल जाएगी, इस Subject से मिल जाएगी। उसके अलावा सबसे ही अगर मैं कहूँ बहुत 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 ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, मैं जितनी बार बहुत लगाऊं शायद वो कम ही रह जाएगा, क्योंकि फाइनल इलेक्ट्रिकल में बहुत ज्यादा बड़ा वेटेज जो हमारा होता है वो होता है प्रोजेक्ट वर्क का। तो प्रोजेक्ट में तो आपको जी जान लगानी होगी क्योंकि प्रोजेक्ट वर्क का जो वेटेज है वो बहुत ही ज्यादा है। पूरे 100 नंबर का आपका प्रोजेक्ट आता है। इसमें आपको वर्किंग प्रोजेक्ट बनाने होते हैं। आप Electrical Engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग के कॉन्सेप्ट का यूज करके कोई भी प्रोजेक्ट बना सकते हैं। यहाँ प्रोजेक्ट बनाने में आपको वर्किंग प्रोजेक्ट बनाना है, साथ ही साथ इसकी प्रोजेक्ट फाइल भी मेंटेन करनी होती है और ये प्रोजेक्ट फाइल और आपका जो वर्किंग प्रोजेक्ट है ये आपको एग्जामिनर के सामने रिप्रेजेंट करना होता है और उसको ऑपरेट करके उसके पार्ट्स के बारे में जो भी वाइवा में क्वेश्चन पूछे जाते हैं वो आपको बताने होते हैं। तो प्रोजेक्ट जो है बेहद ही इंपॉर्टेंट है। अब एक चीज जो मैं यहाँ पर स्पेशली आपका ध्यान, आपका जो अट्रैक्शन ड्रॉ करना चाह रही थी, वो इंपॉर्टेंट चीज ये है कि अगर मैं कुल मिला के बात करूं कि यहाँ इलेक्ट्रिकल में थ्योरी का वेटेज कितना है कुल मिला के और प्रैक्टिकल का वेटेज कितना है, यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि आपके कैसे कैसे Subject जो अलॉटेड Subject है उनका वेटेज दिया गया। अब देखिए दोबारा हम एक बार नजर डाल लेते हैं जरा कि हमारा आईएमआरई का 50 नंबर का थ्योरी, इधर हमारा 50 नंबर ईडीडी सेकंड का थ्योरी और 50 नंबर हमारा यूडबलई का थ्योरी, यानी कि कुल मिला के कितने नंबर की थ्योरी आपको पढ़नी है, 150 नंबर की। तो 150 नंबर का आपका क्या होगा, थ्योरी एग्जामिनेशन होगा, जो आप कॉपी में लिखेंगे और एग्जामिनर उसको इवेल्युएट करके जो भी नंबर आपको देगा वो 150 में से नंबर आपको गेन करने हैं। चलिए, जिस पे अक्सर बच्चे ध्यान नहीं देते हैं प्रैक्टिकल, क्योंकि मोस्ट ऑफ द टाइम आप प्रैक्टिकल लैब में जाकर झांकते नहीं हैं, प्रैक्टिकल परफॉर्म नहीं करते हैं, प्रैक्टिकल फाइल टाइम पे नहीं बनाते हैं, और अगर गलती से प्रैक्टिकल फाइल आपने बना भी ली तो मजाल है कि चेक करा ले, आप उसे चेक भी नहीं कराते। लेकिन यहाँ मैं 6th सेमेस्टर इलेक्ट्रिकल में आपका ध्यान इस तरफ आकर्षित करना चाहती हूँ कि प्रैक्टिकल जो है उसका वेटेज देख लीजिए कि कैसे कैसे आपका अलॉटेड है। देखिए प्रैक्टिकल में I M R, I M R double E का जो वेटेज है वो 70 नंबर है। इधर एस्टिमेटिंग कॉस्टिंग का हमारा कितना है, 40 नंबर, यानी 110 नंबर हो गए। फिर प्रैक्टिकल हमारे किसका आता है, 30 नंबर कंप्यूटर का, यानी 140 नंबर और 100 नंबर प्रोजेक्ट के, यानी कुल मिला के अगर मैं बात करूं तो 240 नंबर आपके प्रैक्टिकल से आते हैं। तो देख रहे हैं कितना बड़ा डिफरेंस है, यानी थ्योरी केवल 150 नंबर की और प्रैक्टिकल 240 नंबर के हैं। और यही 240 नंबर जो बच्चे हैं यही आपके सेमेस्टर में जो परसेंटेज है उसको बूस्टअप करा सकते हैं। अगर आप परसेंटेज अपनी बढ़ाना चाहते हैं तो आपको स्पेशली इस प्रैक्टिकल पोर्शन का ध्यान रखना होगा। हालांकि थ्योरी पोर्शन भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, क्योंकि मैंने कहा ये सारे Subject जो है बिल्कुल हमारे इलेक्ट्रिकल के कोर Subject है, लेकिन आपको जो प्रैक्टिकल पोर्शन है उसको भी ओवरलुक नहीं करना, प्रोजेक्ट पर अच्छा खासा ध्यान रखना है। ईडीडी सेकेंड और I M R, I M R double E के जो प्रैक्टिकल है उस पर भी आपको ध्यान रखना है, कंप्यूटर की जो लैब है उस पर भी आपको ध्यान देना है, क्योंकि 240 नंबर का यह प्रैक्टिकल है। तो अगर फाइनल ईयर में आप अपनी परसेंटेज गेन कराना चाहते हो, क्योंकि होता है फाइनल ईयर तक आते आते कुछ रिग्रेट्स हमारे मन में रह जाते हैं, हमें लगता है हमारी परसेंटेज कम रह गई, तो अभी भी आप फाइनल सेमेस्टर में अच्छा खासा जंप ले सकते हो अगर आप अपनी थ्योरी पे कमांड बढ़िया रखो, प्लस अपने प्रैक्टिकल में भी नंबर को बूस्टअप करने की कोशिश करो।
आप सभी Electrical Engineering स्टूडेंट्स के लिए 6th सेमेस्टर का जो बैच है वो जल्दी हमारे एप्लीकेशन पर अवेलेबल हो जाएगा, क्योंकि Electrical Engineering के जो स्टूडेंट्स हैं बहुत ही ज़्यादा बेचैन हैं अपना कोर्स पाने के लिए। लगातार हमें कॉल आती रहती है, लगातार हमें मैसेजेस मिलते रहते हैं। इवन दो यूट्यूब चैनल पर कमेंट्स के माध्यम से भी बच्चे हमसे बातचीत करने की कोशिश कर रहे हैं, लगातार सेम क्वेश्चन ही हमें मिल रहा है, कानों में एक ही आवाज गूंज रही है कि इलेक्ट्रिकल 6th सेमेस्टर का बैच कब आएगा। तो आप सभी के क्वेश्चन का आंसर है कि आपका इलेक्ट्रिकल 6th सेमेस्टर का बैच जल्दी ही मार्च मंथ में, यानी इस अगले वाले महीने में, मार्च महीने में पहले ही वीक में आपको मिल जाएगा। तो आप हमारे एप्लीकेशन को जरूर डाउनलोड कर ले बच्चे, क्योंकि एप्लीकेशन पर ही कोर्स मिलेगा। आप में से बहुत सारे Electrical Engineering के बच्चे फर्स्ट सेमेस्टर से हमसे जुड़े हुए हैं और मैं उम्मीद करूंगी कि इस सेमेस्टर में या डिप्लोमा के अंतिम पड़ाव में भी JE CLASSES Meerut हमेशा आपका हाथ थामे रहेगा पहले की तरह। तो आप हमारे 6th सेमेस्टर इलेक्ट्रिकल का जो कोर्स है उसको एप्लीकेशन से जरूर परचेज कीजिएगा और साथ ही साथ ये जो जानकारी अपने सभी साथियों को, दोस्तों को शेयर कीजिएगा। थैंक यू सो मच। जय हिंद, जय भारत।